So yes, welcome to electrical department. Steel Authority of India Limited SAIL Maharatna PSU company की तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है फॉर 2024, जहां पर freshers अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस की नीड नहीं है। ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें डिप्लोमा, डिग्री और आईटीआई के फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट पीएसयू कंपनी है तो आपको इसमें बेहतरीन सैलरी देखने को मिल जाएगा। 42,000 पर मंथ आपको इसमें सैलरी देखने को मिलेगा। तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन कौन फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, फॉर्म फीस क्या होगा, सारा कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और TELEGRAM भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए अब चलते हैं वैकेंसी के मेन नोटिफिकेशन पर। यहाँ पर देख सकते हैं ये वैकेंसी निकाला गया है Steel Authority of India Limited SAIL की तरफ से, इसका बोकारो स्टील प्लांट की तरफ से ये वैकेंसी निकाला गया है। बिल्कुल लेटेस्ट वैकेंसी है, 15 मार्च को ये वैकेंसी रिलीज किया गया है और इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पर देख सकते हैं। इस पीडीएफ को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से भी डाउनलोड करके आप इस वैकेंसी को चेक कर सकते हैं। इसमें वैकेंसी निकाली गई है एग्जीक्यूटिव कैडर और नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर में। बात करें यहाँ पर हम केवल नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर में बात करेंगे, जिसमें डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसीज हैं। नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर की बात करें तो इसमें दो प्लांट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। पहला है आपका बोकारो स्टील प्लांट के लिए और दूसरा है झारखंड ग्रुप ऑफ माइंस के लिए। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए वैकेंसी, जिसमें डिप्लोमा वाले एलिजिबल होते हैं, और अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की वैकेंसी जिसमें आईटीआई वाले एलिजिबल होते हैं। ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं टोटल 8 वैकेंसी निकाली गई है और अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की 12 वैकेंसी निकाली गई है। इसके बाद यहाँ पर झारखंड ग्रुप ऑफ माइंस में भी वैकेंसी है, ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की 5 वैकेंसी है और operator cum technician training electrical की 15 है और माइनिंग की 5 वैकेंसी है। इसके अलावा इसमें माइनिंग फोरमैन, सर्वेयर और माइनिंग मेट और अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की यहाँ पर 34 वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। तो नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी अच्छा इस बार निकाला गया है इसमें बोकारो स्टील प्लांट की तरफ से। चलिए बात कर लेते हैं किस पोजीशन के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है और एज क्राइटेरिया कितना है। सबसे पहले बात करें यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए जो वैकेंसी है ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग का, उसमें अगर आपके पास 3 ईयर का डिप्लोमा है मैकेनिकल ब्रांच में, इलेक्ट्रिकल में, केमिकल में, पावर प्लांट या फिर प्रोडक्शन में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ first class boiler attendant certificate भी होना चाहिए। क्वालिफाइंग मार्क की बात करें तो 50% मार्क्स मिनिमम होना चाहिए। एस सी एस टी के हैं तो 40% मार्क्स है तो भी चलेगा। इसके बाद अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की पोजीशन है आईटीआई वालों के लिए, इसमें आपका एज 28 साल से अधिक नहीं होना चाहिए। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो आप इसमें रिलेवेंट ट्रेड में तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। इसके साथ साथ आपके पास second class boiler attendant certificate भी होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें ये सर्टिफिकेट मांगा गया है, लेकिन जो वैकेंसी निकाला गया है झारखंड ग्रुप ऑफ माइंस के लिए, इसमें किसी प्रकार का सर्टिफिकेट का रिक्वायरमेंट नहीं है। ठीक है, ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग जो इलेक्ट्रिकल की पोजीशन है, सिंपल है, इसमें केवल अगर आपके पास 3 ईयर का फुल टाइम डिप्लोमा है Electrical engineering में तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। 50 परसेंट फिफ्टी परसेंट मार्क रखा गया है और 40 परसेंट मार्क रखा गया है S C S T P W D के लिए। एज क्राइटेरिया की बात करें तो 28 साल से एज अधिक नहीं होना चाहिए। इसके बाद operator cum technician training mining की पोजीशन के लिए वैकेंसी है। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है माइनिंग इंजीनियरिंग में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा किसी प्रकार के सर्टिफिकेट की आवश्यकता इसमें नहीं है। इसके बाद माइनिंग फोरमैन की वैकेंसी है, डिप्लोमा इन माइनिंग और वन ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस। इसके बाद सर्वेयर की वैकेंसी है, थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए माइनिंग में या फिर माइनिंग एंड माइंस में और वन ईयर का मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए। माइनिंग मेट की वैकेंसी है, इसमें भी डिप्लोमा आपके पास मैट्रिकुलेशन के साथ साथ माइनिंग मेट सर्टिफिकेट होना चाहिए और वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके बाद इसमें जो देख सकते हैं आईटीआई वालों के लिए जो वैकेंसी है काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें चौंतीस वैकेंसी है। अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनी, ठीक है, इसमें अगर आपके पास आईटीआई कर रखा है आपने और आपके पास मिनिमम वन ईयर का अप्रेंटिसशिप है या फिर वन ईयर का एक्सपीरियंस है तब आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। चलिए बात करते हैं एज लिमिट में रिलैक्सेशन का। तो रूल के अकॉर्डिंग आपको एज में रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा, पाँच साल का छूट देखने को मिल जाएगा अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए और रिजर्व कैंडिडेट के लिए ओबीसी के लिए यहाँ पर तीन साल का छूट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं इसमें मेडिकल स्टैंडर्ड का, तो मेल के लिए जो हाइट रखा गया है 155 सेमी, ठीक है, फॉर इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग से है तो 150 सेमी, फीमेल के लिए 143 सेमी। वेट की बात करें तो मेल के लिए 45 केजी, फीमेल के लिए 35 केजी। इसके बाद यहाँ पर चेस्ट मेजरमेंट और विजुअल भी, जो विजुअल स्टैंडर्ड रखा गया है इसमें, ये आप लोग इसमें देख लीजिएगा। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करते हैं केवल ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए। सबसे पहले आपको इसमें अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपका इसमें एक सीबीटी टेस्ट होता है। सीबीटी के बाद इसमें आपका होता है स्किल टेस्ट, ठीक है। जो आपका मेन होता है वो सीबीटी होता है क्योंकि ये इसी से आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार होता है। जो स्किल टेस्ट होता है ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है। इसके बाद ट्रेनिंग एंड प्रोबेशन पीरियड की बात करें तो ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की जो पोजीशन है इसमें आपका one year minimum one year का ट्रेनिंग पीरियड होता है। ये, ये जो यहाँ पर दिया गया है ये बोकारो स्टील प्लांट के लिए है। इसके बाद झारखंड माइंस के लिए बात करें तो वहाँ पर टू ईयर का ट्रेनिंग पीरियड आपको देखने को मिल जाएगा। ट्रेनिंग पीरियड के दौरान आपको सैलरी थोड़ा कम देखने को मिलेगा। फर्स्ट ईयर आपको सोलह हज़ार और सेकंड ईयर आपको अठारह हज़ार सैलरी देखने को मिलेगा डिप्लोमा वालों के लिए। और आईटीआई वालों के लिए बात करें तो बारह हज़ार नौ सौ फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी देखने को मिलेगा। जैसे ही आपका ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट हो जाता है तो आपको बेहतरीन सैलरी इसमें देखने को मिलेगा। देख सकते हैं बेसिक पे छब्बीस हज़ार है। इसके अलावा इसमें सभी प्रकार के अलाउंस देखने को मिलेंगे तो चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी देखने को मिलेगा डिप्लोमा वालों के लिए। और आईटीआई वालों के लिए बात करें तो पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको इसमें सैलरी देखने को मिल जाएगा। अप्लीकेशन फीस की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका अप्लीकेशन फीस रखा गया है पाँच सौ रुपये अप्लीकेशन फीस रखा गया है और डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है या फिर S C S T P W D के हैं तो आपको डेढ़ सौ रुपये इसमें अप्लाई फीस देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर डिटेल में सिलेबस दिया गया है, ये सिलेबस हम पीडीएफ टेलीग्राम पर सेंड कर देंगे तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो 16 अप्रैल से इसमें अप्लाई ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है और अप्लाई करने की जो अंतिम तिथि है सात मई तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का लिंक आपको डायरेक्ट वीडियो का डिस्क्रिप्शन में हम प्रोवाइड कर देंगे जैसे इसका अप्लाई लिंक एक्टिवेट होता है। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही। अगर आपको मैंने कोई क्वेरी है इस वैकेंसी के रिगार्डिंग तो कमेंट हमसे पूछ सकते हैं, वहाँ पर रिप्लाई कर देंगे। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।